नमस्कार सभी अस्वपालक भाईयों का मैं सुमेरांजना स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चेनल MP होर्स वर्ल्ड में आज मैं आपको हमारे यहाँ MP बढ़नगर दीपक भाई जाट जिनको सभी अस्वपालक पहचानते हैं उनका सांदार इस्टालियन गबबर दिखाने जा रहा हूँ गबबर एक बहुती सांदार इस्टालियन है जो कि नुकरा ब्रीट से हैं नुक्रा ब्रीट बेसिकली हरियाना से स्टार्ट हुई थी और फिर धीरे धीरे पंजाब पंजाब में नुक्रों की इतनी ब्रीडिंग हुई कि पंजाब को नुक्रों का गड़ कहा जाता है जो सबसे जादा इस्टालियन और अधिक बेस्ट से बेस्ट क्वालिटी को बेसिकली नुकरा को पंजाब की ब्रीट कहा जाता है परन्तु पिछले कुछ सालों से हमारे मद्धी प्रदेश में नुकरा ब्रीट का इतना क्रेज हुआ है कि हाँ एक से बढ़कर एक इस्टालियन और घोडिया बहुती सांदर क्वालिटी वाली और हाइट वाली घोडि मिली एक से एक चेंपियन इस्टालियन हुए और बेसिकली हमारे मद्धी प्रदेश उज्जेन इंदोर छेत्र में नुकरों का बहुती जादा क्रेज है और दीपक भाई का इस्टालियन गब्बर जो कुछ पहले ही कुछ समय पहले ही इनके फार्म पे आया था यह सम्थिं आठ नो महिने हुए होंगे इसको जब यह आया था तब इसके हालत थोड़ी सी डाउन थी पर दीपक भाई को क्रेडिट जाता है इस इस्टालियन को इस तरह से तेयार करने में इनके हातों में कुछ जादू है जो भी इस्टालियन इनके घर आता है वो बहुती सांदार ब बहुती एटिट्यूट और पूरा इस्पोर्ट लेस इस पर हलके से कोई एक आत इस्पोर्ट होंगे बाकी बहुती सांदार गुलाबी चमडी में और इसका एटिट्यूट बहुती प्यारा है खोड़े की बेसिकली लेंद बहुत जादा है बहुती जादा लेंद है सांद गर्दन और बहुत ही सांदार इस्टैलियने ये दिपक भाई अभी इसकी सर्वीस दे रहे हैं इस्टट सर्वीस तो किसी भाई को भी अपनी घोडी मेट करवानी हो तो वो बढ़नगर पलदूना इनका गाउं है जो बढ़नगर से लगा हुआ है वहाँ जा सकते हैं किसी भी टाइम संपर्क कर सकते हैं और इसकी मेटिंग फीस दिपक भाई ने बहुत ही वाजीब बहुत ही वाजीब क्या ना के बराबर रख रखी हैं अगर एसे इस्टैलियन की हम कहीं बहार कवरिंग लेने जाएं तो ग्यारा हजार इक्किस हजार से कम रेट नहीं होते बाकि दि रिजल्ट भी आ चुके हैं इस्टैलियन की एज होगी सम्थिंग 6 साल का होगा ये बाकि बहुत ही सांदार नखरा और राइडिंग का भी बहुत ही अच्छा है ब्रीडिंग का भी बहुत ही अच्छा है बहुत ही सांदार इस्टैलियन और एक बार सभी भाई कमेंट करकर जरूर बताएं कि आपको घोड़ा कैसा लगा दीपक भाई फीड में कभी भी जानवर को हराचारा नहीं देते हैं तभी ये बाहर निकलने पर जहां इनको हर्याली दिखती है वहां इनका जी करता है बहुत ज़्यादा खाने को बाकि इसका एटिटूट मुझे प्रशनली ब रंग घडा मेला में आपको देखने को मिलेगा धन्यवाद